Hi friends, this is Himanshu from Dev Advisory. और आज के इस वीडियो में हम देखेंगे निफ्टी और bank Nifty short term में कैसे बिहेव कर सकते हैं और फिर कुछ स्टॉक्स देखेंगे जिसमें इंट्राडे या तो शॉर्ट टर्म के लिए आप कैसे ट्रेड प्लान कर सकते हो। तो सबसे पहले हम निफ्टी के डेली के चार्ट से स्टार्ट करते हैं और हम देख सकते हैं कि आज भी गैप अप होने के बाद फिर क्या है कि यहाँ पर जो रेजिस्टेंस है that is around eleven thousand six hundred, वहाँ पर जाके थोड़ा उसने हॉल्ट किया है। पिछली जो गैप्स थी उसने उसको अच्छे से हॉल्ट किया था, बट आज क्या है कि थोड़ा एक माइनर हर्डल उसने फेस किया है। सो हम ऐसा कह सकते हैं कि शॉर्ट टर्म में ये जो लेवल है that is around eleven thousand six hundred, वो एक रेजिस्टेंस के तौर पर काम कर सकता है। और ऑन the down side कुछ गैप्स एरिया है, यहाँ पर गैप है, ये भी गैप है, तो ये जो लेवल्स है वो क्या है कि एक शॉर्ट टर्म सपोर्ट के तौर पर अच्छा काम कर सकते हैं। सिमिलरली ट्वेंटी और फिफ्टी ई एम ए है, वो भी क्या है कि एक अच्छा डायनेमिक सपोर्ट प्रोवाइड कर सकता है क्योंकि उसके ऊपर अभी मार्केट ट्रेड कर रहा है। अब हम फिफ्टीन मिनट में जाके निफ्टी का स्ट्रक्चर समझे तो यहाँ पर आज गैप अप होने के बाद ये रेजिस्टेंस यहाँ पर उसने फेस किया है और वहाँ से सेलिंग आना स्टार्ट हुआ और ये सेलिंग आया है और फिर उसने ऊपर जाने का ट्राई किया है। तो अब क्या है कि ये जो लो है, आज जो लो बना है उसको ब्रीच करेगा तो मे भी शायद यहाँ पर वापस आ सकता है। आज का जो लो है उसको ब्रीच करे तो वापस यहाँ पर नीचे आ सकता है, राइट। और दूसरी पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है यहाँ पर कि नीचे आया फिर ऊपर गया और फिर यहाँ पर सपोर्ट लेके फिर थोड़ा कंसोलिडेशन करे या तो ना भी करे और ये ब्रेकआउट दे सकता है। तो ब्रॉडली हम ये व्यूज़ कंसिडर कर सकते हैं। तो जब तक ये जो दो लेवल्स है that is around eleven thousand five seventy और इलेवन थाउजेंड फोर फिफ्टी, ये दोनों के बीच में ट्रेड कर रहा है तो एक साइडवेज मूव रह सकता है। अब हम देखते हैं बैंक निफ्टी। बैंक निफ्टी में भी क्या था कि हमने डिस्कस किया था, एक स्ट्रॉन्ग कमबैक किया है और आज गैप अप होने के बाद ये जो लेवल से वहाँ से ही सेलिंग आया था। पहले भी आप देख सकते हो कि थोड़ा कंसोलिडेट किया और फिर ये एक डायरेक्शनल मूव आया था और उसी के आसपास जाके उसने रेजिस्टेंस फेस किया है। सो ये जो लेवल है that is around twenty two thousand eight hundred, तो twenty two thousand eight hundred या तो ट्वेंटी थ्री थाउजेंड, ये जो लेवल्स है ये शॉर्ट टर्म में एक रेजिस्टेंस का काम कर सकते हैं। बैंक निफ्टी ट्वेंटी और फिफ्टी ई एम ए के ऊपर ट्रेड कर रहा है तो ये जो दो लेवल्स है मतलब ट्वेंटी और फिफ्टी ई एम ए के, वो एक डायनेमिक सपोर्ट बन सकते हैं और वो कहाँ पर है, twenty one thousand nine hundred के आसपास है और दूसरा है that is around twenty two thousand. तो अब बैंक निफ्टी को हम फिफ्टीन मिनट में जाके देखें उसका स्ट्रक्चर, तो आज देखिए ये स्ट्रॉन्ग मूव देने के बाद क्या है कि यहाँ पर फिर उसने रेजिस्टेंस फेस किया था, that is around twenty two thousand eight hundred, और ये सेलिंग आया है और यहाँ पर वापस उसने ऊपर जाने का ट्राई किया है। और नियर टर्म में एक अच्छा सपोर्ट है, that is हमने देखा कि ट्वेंटी टू थाउजेंड के आसपास, और वहाँ पर मूविंग एवरेजेस का क्लस्टर भी बन रहा है और एक हॉरिजॉन्टल मतलब बोलो आप के सपोर्ट है। पहले जो रेजिस्टेंस था अब वो सपोर्ट के तौर पर काम कर सकता है। और यहाँ पर जो ब्रेकआउट दिया था उसके बाद काफ़ी कंसोलिडेट किया है। तो जैसे हमने निफ्टी में देखा कि एक ये जो लेवल है वो ब्रीच कर रहा, मतलब आज का लो जो ब्रीच करें तो हम इमीडिएटली सेल का डिसीजन ले सकते हैं। बट बैंक निफ्टी में ऐसा करना मतलब I would not prefer, क्योंकि एक नियर टर्म में सपोर्ट है, फिर मूविंग एवरेज इसका क्लस्टर है। तो अगर आपको यहाँ पर शॉर्ट के लिए ट्रेड करना है तो what I would do कि ये जो मूव आएगा नीचे और फिर यहाँ पर थोड़ा कंसोलिडेट करेगा और उसके बाद जो ब्रेकआउट आता है that we can prefer to trade, right. तो अब यहाँ से नीचे मूव आएगा तो वो हम प्रीफर कर सकते हैं, तो इस हिसाब से प्लान कर सकते हैं। अब हम देखते हैं कुछ स्टॉक जिसमें आप शॉर्ट टर्म में या इंट्राडे में कुछ प्लान कर सकते हो। तो फर्स्ट जो स्टॉक है that is Bliss G V S Pharma, और ये स्टॉक को रिसेंटली मैंने जो हमारे प्रीमियम एनालिसिस है उसमें भी कवर किया था और ये ये स्टॉक अच्छा ही लग रहा है। आप देखिए की मूविंग एवरेज इसके ऊपर ट्रेड कर रहा है और एक अच्छा ब्रेकआउट है। अच्छा इसलिए कि यहाँ से डायरेक्शनल मूव देने के बाद काफ़ी टाइम उसने स्पेंड किया, ये नैरो कैंडल्स आप देख रहे हो। और इंटरेस्टिंगली क्या है कि ये पिन बार्स बनाए है यहाँ पर, first second third, that means के नीचे की साइड में एक अच्छी डिमांड है और ये जो ब्रेकआउट है वो सस्टेन रहे ऐसे चांसेस मुझे ज़्यादा लग रहे हैं। अब हम उसको फिफ्टीन मिनट में जाके इसका भी चार्ट देखें ब्लिस जी वी एस का, तो देखिए एक अच्छी पैटर्न यहाँ पर देखने को हमें मिल रही है। और फ्रेंड्स आज क्या था कि एंजल ब्रोकिंग का लिस्टिंग भी था और we are authorise partner, या तो आप बोल सकते हो कि हम एंजल ब्रोकिंग के सब ब्रोकर हैं। और आप अभी एंजल में क्या है कि I trade plus करके या तो I trade prime करके एक स्कीम चल रही है, उसमें आप अकाउंट ओपन करवाते हो तो अकाउंट ओपनिंग और वो सब तो फ्री है। फर्स्ट थर्टी डेज़ आपको कोई ब्रोकरेज नहीं लगेगी और डिलीवरी में लाइफ टाइम कोई ब्रोकरेज नहीं है। और उसके बाद आप क्या है कि थर्टी डेज़ के बाद इंट्राडे फ्यूचर या ऑप्शंस में आपको ट्वेंटी रुपीज़ फ्लैट है। तो ये एडवांटेजेस तो है, बट हमारे थ्रू अकाउंट ओपन करते हो तो आपको क्या फ़ायदा होगा कि हम जो वेबिनार्स करते हैं, we host educational webinars, उसका मैं प्लानिंग कर रहा हूँ, तो उसमें आप वो वेबिनार्स फ्री अटेंड कर सकते हो।
फिर हमने ब्रॉडकास्ट लिस्ट बनाया हुआ है अब क्लाइंट्स का, जिसमें हम इंट्राडे और short term positional call share करेंगे, तो उसका भी आपको हमारी एडवाइजरी का भी आपको फ़ायदा मिल सकता है। और फिर कुछ मटेरियल्स, टेक्निकल्स या एजुकेशनल वो हम शेयर करेंगे, तो ये सब फ़ायदे भी आपको मिल सकते हैं। तो अब हम ब्लिस जी वी एस का स्ट्रक्चर देखें यहाँ पर फिफ्टीन मिनट में, तो ये बहुत ही अच्छी पैटर्न लग रही है और इसको कई लोग बोलते हैं V C P. V C P मतलब क्या होता है कि वॉलेटिलिटी कॉन्ट्रैक्शन पैटर्न। आप देखो कि नीचे गया है, फिर ऊपर जाने का ट्राई किया और वॉलेटिलिटी जो है वो कम हो रही है, और वापस यहाँ पर थोड़ा नीचे आया और ये वॉलेटिलिटी इस तरह से कम होती जाएगी और उसके बाद जो ब्रेकआउट देगा तो वो ब्रेकआउट क्या है कि काफ़ी मतलब एक सस्टेनेबल हो सकता है, ऐसा हम कह सकते हैं। फिर यहाँ से जो ब्रेकआउट आया तो उससे क्या है कि नियर टर्म में जितने भी रेजिस्टेंस हो गए वो कोई रेजिस्टेंस काम नहीं कर पाएंगे। सिमिलरली दूसरा एक स्टॉक हम देखते हैं जिसमें शॉर्ट टर्म में या तो इंट्राडे में आप कुछ प्लान कर सकते हो, that is Bharti Airtel. Bharti Airtel में ये जो सेलिंग था वो यहाँ पर हॉल्ट हुआ, कुछ दिन उसने मतलब यहाँ पर स्पेंड किए और वापस एक डायरेक्शनल मूव दिया और अभी क्या है कि ये लेवल के आसपास वो हॉल्ट कर रहा है, that is around four one six. और अब हम फिफ्टीन मिनट में जाके भारती एयरटेल का स्ट्रक्चर देखें तो ये एक सपोर्ट जोन है यहाँ पर। तो अब हम उसको कैसे प्लान कर सकते हैं, तो सबसे पहले देखिए कि यहाँ पर सपोर्ट लेके वो ऊपर गया, फिर वहीं पे सपोर्ट लेके उसके ऊपर जाने का ट्राई किया और यहाँ पर एक फेल ब्रेकआउट जैसा लग रहा है क्योंकि ये कंसोलिडेशन था और ये ब्रेकआउट देने का उसने यहाँ पर ट्राई किया बट वो ब्रेकआउट सस्टेन हो नहीं पाया है, आप देख सकते हो यहाँ पर। और ये वापस नीचे की तरफ मतलब स्विंग्स चालू हो गए। तो अब उसको कैसे आप प्लान करोगे, तो what I would prefer, मेरा प्लान कैसे होगा वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ कि immediately I would not sell, कि ये लेवल को उसने ब्रीच किया, फिर what I would look for कि वापस एक बाउंस करे और ये लेवल के आसपास ही वापस जो four one five four one six है वहाँ पर रेजिस्टेंस ले, एक प्रॉपर कंसोलिडेशन करे, तो फिर ये कंसोलिडेशन के को वापस ब्रीच करेगा, then we can plan कि यहाँ पर एक डायरेक्शनल मूव हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो इन that case हम क्या है कि पुट बाइंग भी कंसिडर कर सकते हैं, क्योंकि प्रॉपर कंसोलिडेशन के बाद जो मूव देगा तो उसमें क्या है कि एक छोटे टाइम में अच्छा मूव हमें नीचे की साइड में देखने को मिल सकता है। सो I hope friends कि ये वीडियो से आपको ट्रेडिंग में ज़रूर हेल्प मिलेगी। Thank you.